यही न गए थे मंदिर में, तो मंदिर को धोना पड़ा। जब आप उतना ही जब उनके बराबरी हो गए तो मंदिर को नहीं धोना चाहिए उन लोगों को। तो जब तक हम लोग बराबरी पर नहीं आ जाते हैं, इस तरह का आरक्षण में आरक्षण देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अधिकारों के लिए लड़ना चाहते हैं चिराग पासवान जी, तो केंद्र की सरकार से समर्थन वापस लेना पड़ेगा। जब तक और आरक्षण हम लोगों का अवधि बढ़ाया नहीं जाएगा, आरक्षण का अधिकार और बढ़ाया नहीं जाएगा, तब तक संभव नहीं है। आने वाला समय में चिराग पासवान की पार्टी और जदयू की पार्टी, ये दोनों को भाजपा निकल जाएगी।
नमस्कार, स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं आपके साथ है संजीव सिंह। के एक सितंबर को आरजेडी बिहार के सभी जिला मुख्यालय पर आरक्षण के मुद्दे पर धरना देने जा रही है, जिसको लेकर के सत्ता पक्ष के नेता कह रहे हैं कि विपक्ष के पास अब कोई मुद्दा नहीं रहा है, इसीलिए आरजेडी वाले जो है वो आरक्षण का हवा दे करके माहौल बनाना चाह रहे हैं और धरना देने का काम कर रहे हैं। बातचीत करेंगे, हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व मंत्री सुरेंद्र राम हैं। क्या कहेंगे, आप लोग धरना पर बैठने वाले हैं लेकिन कह रहे हैं कि कोई मुद्दा नहीं है आप लोग के पास बचा हुआ।
अब हम तो यही कहेंगे कि सत्ता पक्ष जो मलाई मार रहे हैं, तो जो हमारे अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का आरक्षण पर ये प्रहार जो किया जा रहा है, उनको मुद्दा नज़र नहीं ना आएंगे। वो लोग जब चुनाव में जाएंगे तब अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के या आरक्षित वर्ग के लोगों को, लोगों का वो वोट नज़र आएगा। अभी तो हमारी समस्या और हमारी मुद्दा सिर्फ और सिर्फ नौजवानों के नायक, दलितों के मसीहा, बेरोजगारों के हमदर्द आदरणीय तेजस्वी बाबू को नज़र आ रहा है। बाकी सब जो सत्ता पक्ष वाले लोग हैं वो लोगों को नज़र नहीं ना आएंगे। जब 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 अत्याचार हुआ है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पर, तो एक दल ऐसा जो राष्ट्रीय जनता दल है, जो हमारे पक्ष में और दलितों के पक्ष में खरा उतरने का काम कर रही है। इसी सब को लेकर के एक सितंबर को, एक सितंबर को पूरे बिहार में धरना प्रदर्शन ये किया जाएगा। चूँकि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का अधिकार का हनन केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा किया जा रहा है। यहाँ नीतीश जी राज्य में मलाई मार रहे हैं, वहाँ मोदी जी केंद्र में मलाई मार रहे हैं, और दोनों मिलकर के दोनों मिलकर के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का, का अधिकारों का हनन कर रहे हैं, संविधान को ख़त्म कर देना चाहते हैं, हम लोगों का जो अधिकार है अधिकार को ख़त्म कर देना चाहते हैं। लेकिन उन्हें इस बात को समझ में आना चाहिए कि ये असंभव है कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति का अधिकार को छीनना यह संभव है। जब तक तेजस्वी और लालू जी हैं कोई हमारे अधिकार को हाथ भी नहीं लगा सकते हैं। इसी चीज को लेकर के आदरणीय तेजस्वी बाबू पूरे बिहार में दलितों के हक के अधिकार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और जब तक ये आरक्षण में जो आरक्षण से संबंधित मामले हैं इसमें केंद्र सर, सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ेगा और नया अध्यादेश ला करके हम लोगों का अधिकार को सुरक्षित करना पड़ेगा। जब तक ऐसा नहीं होता है ये लड़ाई जो है लगातार जारी रहेगा।
आप कह रहे हैं कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के आरक्षण को ये लोग छीनना चाहते हैं, केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो, लेकिन आप ही के समाज से आते हैं जीतन राम मांझी, वो तो इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं, कह रहे हैं ये फैसला दस साल पहले आ जाना चाहिए था।
तो ये स्वागत कर रहे हैं तो सबसे पहले स्वागत तो हम तब मानेंगे जब वो आरक्षित सीट से आरक्षित सीट से जीत करके सांसद बन करके गए हैं। तो आरक्षित सीट से स्वागत हम तब मानेंगे जब सबसे पहले स्वयं इस्तीफा दे करके जो केंद्र और राज्य सरकार का जो ये दलित विरोधी जो नीतियां हैं उस नीतियों को वो स्वागत कर रहे हैं तो सबसे पहले इस्तीफा दे दें। वो इस्तीफा दे देंगे तब हम मानेंगे कि ये दलित विरोधी जो केंद्र और राज्य की सरकार है उसके ये पक्षधर है और उस पक्ष में इन्होंने इस्तीफा देने का काम किए। और इधर भी मीठ और उधर भी मीठ, इधर आप तो मलाई मार रहे हैं और पूरे परिवार को आप आरक्षित सीट पर ही लड़वाइएगा और आरक्षित सीट पर लड़ने के बाद वहां जब जाइएगा तो हमारे साथ जब अत्याचार होगा, हमारा हमारे अधिकार को हनन करेगा, हमारा संविधान को ख़त्म करने का प्रयास कर रहा है लोग, तो उसके खिलाफ में आप दलितों के पक्ष में आप लड़ाई नहीं लड़िएगा। और ये हम तो मानते हैं, हम तो मानते हैं कि ये जो है जब यही न गए थे मंदिर में तो मंदिर को धोना पड़ा। जब आप उतना ही जब उनके बराबरी हो गए तो मंदिर को नहीं धोना चाहिए उन लोगों को। आज भी सामाजिक स्तर पर, आर्थिक आर्थिक स्तर पर और हम लोगों को ज़मीन के मामले में हम लोग काफ़ी पीछे हैं, इसलिए हमें और आरक्षण की ज़रूरत है। जब तक और आरक्षण हम लोगों का अवधि बढ़ाया नहीं जाएगा, आरक्षण का अधिकार और बढ़ाया नहीं जाएगा, तब तक संभव नहीं है कि हम लोग बराबरी। अभी बहुत सारे हम लोगों को अधिकार जो है मिलना बाकी है। आज देखिएगा आप कि एक ही घर में चार चार लोग, एक ही रूम में चार चार लोग अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लोग परिवार के लोग रहते हैं। उनके पास में घर नहीं है, उनके पास ज़मीन नहीं है, उनके पास नौकरी नहीं है, उनके पास आन अन्य जो समान वर्ग के लोग हैं उनके बराबरी सुख सुविधा नहीं है। आज भी हम लोग, आज भी हम लोग वैसी जीवन हम लोग जीने पर मजबूर हैं। हम लोगों का भी ये रहता है कि हमारे बल बाल बच्चे जो हैं अदर जाति अदर समाज के लोग जो जितना आगे हैं, जो विकसित है, उनके बराबरी हम लोग हम लोग जाएं, लेकिन सरकार के तरफ से उस तरह का व्यवस्था नहीं। जो भी हमारे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर साहब ने जो संविधान में जो आरक्षण दिए, आरक्षण के तहत जो हमें अधिकार मिला, उस अधिकार का अधिकार को अधिकार को जमीन पर किसी ने उतारने का काम किए तो वो है आदरणीय लालू जी और आदरणीय तेजस्वी बाबू, दूसरा कोई नहीं। ये सिर्फ वोट लेने वाले लोग हैं और वोट लेकर के वो सिर्फ मलाई मारते हैं।
कि जितना मांझी कह रहे हैं कोटा के अंदर कोटा को लेकर के जो सुप्रीम कोर्ट जो फैसला दिए हैं, इससे क्या होगा कि हमारे ही समाज में जो नीचे वर्ग के जो लोग हैं उनको भागीदारी मिलेगी। हमेशा जो बड़े भाई हैं वही सब कुछ ले लेते हैं, छोटे भाई को हिस्सा नहीं मिलता है। और साथ ही साथ कह रहे हैं कि जो इस फैसले के विरोध में है, जो हमारे समाज के लोग, वो लोग स्वार्थी हैं।
देखिए, ऐसा नहीं है। अभी भी जितना बराबरी का अधिकार हम लोगों को मिलना चाहिए, पहले भी हम बोले हैं कि आज भी हमारे लोगों को अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के भाइयों को आप देखिएगा कि ज़मीन के मामले में आज भी आज भी ज़मीन के मामले में हम लोग जीरो हैं। बैंक बैलेंस के नाम पर हम लोगों का जीरो है। आप देखिएगा कारोबार के नाम पर हम लोग जीरो हैं। आप देखिएगा समाज में समाज में बराबरी का अधिकार नहीं है। आज भी हमारे साथ छुआछूत, भेदभाव, ऊंच नीच का ये जो है भाव रहता है लोगों में। तो जब तक हम लोग बराबरी पर नहीं आ जाते हैं, इस तरह का आरक्षण में आरक्षण देने की कोई ज़रूरत नहीं है, उस तरह का प्रावधान लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम लोगों को और आगे बढ़ाने के लिए हम लोगों को आरक्षण में बढ़ोतरी करना चाहिए। हम लोगों के लिए ज़मीन का आरक्षण देना चाहिए। हम लोग जब तक ले बराबरी नहीं हो हो पाते हैं तब तक हम लोगों को फ्री गैस, फ्री बिजली कनेक्शन, ये सारे चीज़ जो है मूलभूत जो सुविधाएं हैं वो हम लोगों को फ्री देना चाहिए सरकार को। जब हम लोग उस बराबरी में आ जाएंगे, सरकार को टैक्स देने के योग हम लोग जब हो जाएंगे, तब सरकार सरकारी जैसे सुविधा है बिजली, पानी, ये सब चीज़ में गैस, तब जाकर के सरकार हम लोगों से ये गैस और बिजली बेचने का, नहीं तो उससे पहले हम लोगों को गैस सिलेंडर भी फ्री चाहिए, बिजली भी फ्री चाहिए, स्कूल में शिक्षा, कॉपी, कलम, ये सब चीज़ हम लोगों को फ्री चाहिए। यहाँ तक कि परीक्षा देने जो बच्चा जाता है तो उसके लिए भी भाड़ा उड़ा सब फ्री चाहिए और वहाँ रहने का भी सुविधा हम लोगों को सरकार के तरफ से मुहैया कराना चाहिए। हम लोगों को मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, सब चीज़ में हम लोगों को फ्री एजुकेशन भी हम लोगों को, को चाहिए। हम लोगों को हर तरह से जुडिशियली में भी हम लोगों को आरक्षण एक होना चाहिए, जुडिशियली में भी हम लोगों को आरक्षित होना चाहिए, ताकि हमारे जाति, हमारे वर्ग के लोग हर क्षेत्र में जा करके, जा करके उस पद पर वो लोग काम करेंगे, तभी जो है ना हम लोगों को हर क्षेत्र में हम लोगों का, हम लोगों का बढ़ोतरी होगा, तब जा कर के समाज में हम लोगों को बराबरी का अधिकार मिलेगा।
एक आखिरी सवाल रहेगा, जिस प्रकार से आपने जीतन राम मांझी को लेकर कहा कि जब वो मुख्यमंत्री थे मतलब मंदिर गए थे और मंदिर से निकलने के बाद मंदिर को धोया गया, यही बात चिराग पासवान भी जीतन राम मांझी को लेकर के कह रहे हैं कि जब मंदिर गए थे ऐसा ऐसा हुआ था घटनाक्रम। साथ ही साथ भारत बंद का भी चिराग पासवान ने समर्थन किया था, क्रीमी लेयर का जो है को लेकर जो आप लोग विरोध कर रहे थे उसको लेकर के भी लगातार वो कह रहे थे कि प्रधानमंत्री मोदी से हम लोग बातचीत किए थे और साथ ही साथ लेटरल एंट्री को लेकर के कहा था कि हमने बातचीत किया था तो वो फैसला भी वापस हुआ था। लगातार चिराग पासवान जो है फैसले जो आ रहे हैं लगातार उनका विरोध कर रहे हैं और एनडीए के ही वो हिस्सा है। ऐसे में क्या लग रहा है चिराग पासवान को लेकर के कि चिराग पासवान की पार्टी में भी टूट का दावा किया जा रहा है, कैसे देखते हैं सब को?
देखिए, सबसे पहले लेटरल एंट्री के नाम पर महागठबंधन हमारे खास करके आदरणीय नौजवानों के नायक, बेरोजगारों के हमदर्द, आ, आ, ये हमारे तेजस्वी बाबू इसका विरोध किए और महागठबंधन के सभी दलों ने लेटरल एंट्री को लेकर के विरोध किया। उस विरोध के दबाव में केंद्र सरकार को झुकना पड़ा और उसके बाद इस तरह का निर्णय लेना पड़ा। तो हम तो यही कहेंगे कि मुंह फुलाना, मुंह फुलाना और हंसना एक साथ दोनों नहीं हो सकता है। यदि सही में, सही में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अधिकारों के लिए लड़ना चाहते हैं चिराग पासवान जी, तो केंद्र की सरकार से समर्थन वापस लेना पड़ेगा और वापस लेकर के सड़क पर उतर करके हम लोगों के साथ, हम लोगों के साथ लड़ाई लड़ना पड़ेगा, तब ये होगा। ऐसा नहीं कि आप वहाँ पद पर बैठ करके मलाई भी मार रहे हैं और यहाँ झूठा ये आप ये बताइए उस दिन कहाँ किस सड़क पर थे, कहाँ जाकर के विरोध कर रहे थे, कहाँ सड़क पर जाकर के आंदोलन कर रहे थे, कहीं किसी ने देखा उनको? कहीं किसी ने चिराग पासवान जी को नहीं देखा। और देखिएगा, हम लोगों के तरफ से एक तारीख को जो घोषणा हुआ है उसमें हमारे नेता और सभी लोग उसमें सड़क पर उतर करके केंद्र की सरकार को हम लोग खुला विरोध करेंगे, खुला चैलेंज करने का हम लोग काम करेंगे। तो इस तरह का बात है। तो उनका दल है उनका दल है और इसके पहले भी वही लोग तोड़ने का, एनडीए के लोग तोड़ने का काम किए और आगे भी क्या करेंगे वो बेहतर जान रहे हैं, बेहतर वो जान रहे हैं कि उनके साथ क्या होना है।
जी, अभी भी संभावना है क्या?
हम लोग क्या कहें वो खुद जान रहे हैं, इसीलिए रात दिन मेहनत कर रहे हैं और अपने पार्टी अपने दल को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसा नहीं होता तो ऐसा नहीं होता तो स्थिर रहते। तो ये तो नीयत में ही है भाजपा के, जिसके साथ रहते हैं तो बड़े मछली के तरह छोटे मछली का शिकार करना जानते हैं। तो उस शिकार में भाजपा के नज़र में ये चिराग पासवान जी भी हैं छोटे मछली के तौर पर, और नीतीश कुमार भी है। ये दोनों का निगलने का काम भाजपा कर रही है और आने वाला समय में चिराग पासवान की पार्टी और जदयू की पार्टी, ये दोनों को भाजपा निकल जाएगी, समाप्त कर देगी। इसीलिए इसीलिए एक के पीछे एक आदमी को, एक के पीछे एक दल को लगा करके रखा गया है ताकि इनकी दल आगे नहीं बढ़ सके और इनको किस तरह से समाप्त किया जा सके, इस पर वो लोग भाजपा वाले कार्य करना शुरू कर दिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ बातचीत कर रहे थे पूर्व मंत्री सुरेंद्र राम जी। ने साफ तौर पे कहा कि भाजपा जो है वो जेडीयू और चिराग पासवान की जो पार्टी है लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, दोनों को जो है निगल जाएगी और इस पर वो काम भी कर रही है। साथ ही साथ चिराग पासवान को लेकर के भी इन्होंने कहा कि चिराग पासवान दोहरी नीति पे काम कर रहे हैं। एक तरफ वो केंद्र में जो है अपना समर्थन दिए हुए हैं और दूसरी तरफ इस तरह की बातें करते हैं। अगर वो चाहते हैं आरक्षण के मुद्दे पर हमारा साथ देना चाहते हैं तो पहले वो इस्तीफा दे और हम लोग के साथ आकर के लड़े। भारत बंद भी हुआ था, लेकिन भारत बंद में वो कहीं भी धरातल पर नहीं दिखे थे, ज़मीन पर कहीं भी आंदोलन में वो शामिल नहीं हुए थे। साथ ही साथ बात इस तरह की बातें करती हैं, उनको याद होना चाहिए कि जब वो मुख्यमंत्री थे और मंदिर गए थे तो उस वक्त जब मंदिर गए थे तो मंदिर को धोना पड़ा था। कई सारे हमने सवाल को बातचीत की, क्या कुछ करे थे आप भी सुन रहे थे। आप भी अपनी राय प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स के माध्यम से दे सकते हैं। आप देख रहे थे Live Bihar. बहुत बहुत धन्यवाद।